हेलो एवरीवन, आज मैंने बनाई थी chicken Momos और फ्राइड और स्टीम दोनों बनाई थी तो इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले यहाँ पे मैं one and one and half K G से थोड़ा सा कम है क्वांटिटी बोनलेस चिकन लेना है। इसे मैं प्रोसेसर में डाल रही हूँ। इसके बाद गार्लिक पेस्ट तकरीबन वन टेबल स्पून लेना है। तो मैंने छोटा चम्मच लिया है, इसलिए मैं दो से तीन चम्मच डालूँगी। गार्लिक पेस्ट इक्वल क्वांटिटी में हम लोग जो है जिंजर पेस्ट यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं कैबेज डाल रही हूँ 150 ग्राम्स जितना कैबेज है ये। और हरी मिर्ची डालना है। आप चाहे तो कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने पाँच से सात हरी मिर्ची लिया है। इसमें डालना है dark soya sauce one and half teaspoon. और जो स्पाइसेस डाली हूँ मैंने, यानी कि जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसमें ऑलरेडी सॉल्ट होता है और डार्क सोया सॉस भी डाल रही हूँ, लेमन जूस भी रहेगा तो मैं सॉल्ट का इस्तेमाल नहीं करूँगी। आप चाहे तो इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। एक लेमन का जूस डालना है। इसके बाद वन मीडियम साइज़ की अनियन डालूँगी। आप चाहे तो स्प्रिंग अनियन भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक अंडा डालना है। एक अंडा डालने के बाद अब इसे हम लोग जो है अच्छे से बारीक चॉप करना है, यानी कि पूरा एक हो जाना चाहिए एकदम। देख सकते हैं आप, मैंने पूरा इसे पीस लिया है। इसे एक बोल में निकालूँगी और इसे सेट होने के लिए फ्रिज में रख दूँगी तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए। ये अच्छे से सेट हो जाएगा। एक से डेढ़ घंटे के लिए इसको हमें फ्रिज में रखना है। तब तक कि मैंने आटा भी गूंद लिया था। ये मैदा आटा है, सिर्फ नमक डाल के मैंने इसे सॉफ्ट गूंद लिया है अच्छे से। हल्का सा हाथ में ऑयल ग्रीस करके इसे और 10 मिनट के बाद मैं नीडिंग कर रही हूँ। तो ये परफेक्टली सॉफ्ट हो चुका है। और सिर्फ नमक डाल के मैंने गूना था, जिस तरीके से हम लोग रोटी का आटा गूंदते हैं वैसे ही गूंदना है। अब हम लोग इसकी जो है लोई बना लेंगे, यानी कि छोटे-छोटे इसके पेड़े बनाना है। थोड़े बड़े ही बनाएंगे, छोटे नहीं बनाएंगे। और जो हम लोगों को जो डम्पलिंग्स बनानी है, यानी कि जो मोमोज़ का छोटे-छोटे से हम लोगों को बेलना नहीं पड़ेगा। मैं बहुत ही आसान ट्रिक दे रही हूँ कि एक बड़ा सा पेड़ा लेके उसको हम लोग रोटी की तरह पूरा बेल लेंगे। जितना भी ये इतना जो साइज़ है पटरे का, उस साइज़ का पूरा इसे बेल लेंगे हम लोग।
इक्वली रोटी की तरह जैसे हम लोग रोटी बेलते हैं, सेम वैसे ही पूरा कंप्लीट इसे बेल लेना है। इसके एजेस भी इक्वल होने चाहिए। और एक छोटे साइज़ का हम लोग कोई भी ऐसा ढक्कन ले लेंगे। ये डाबर हनी की बॉटल का ढक्कन था तो मुझे परफेक्ट साइज़ लगा। तो मैं इसी से कटिंग कर रही हूँ, क्योंकि मोमोज़ जो है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है तो हम लोग को बहुत टाइम जाएगा अगर हम लोग सिंगल सिंगल एक एक रोटियाँ इसकी बेलेंगे तो। इस तरीके से बहुत इजीली ये पाँच से छः पीसेस इजीली निकल जाते हैं और बहुत झटपट काम हो जाता है। तो ये बहुत इजी ट्रिक है मोमोज़ बनाने की। ये परफेक्ट साइज़ है। अब इसमें हम लोग जो है स्टफिंग करेंगे। मैंने यहाँ पे बेल बेल के रख दिया था बहुत सारा कटिंग करके। अब जो स्टफिंग है वो हम लोग इसमें फील करेंगे और फोल्डिंग भी बहुत इजी बताऊंगी मैं आप लोगों को। ज़्यादा डिफ़िकल्ट फोल्डिंग नहीं, क्योंकि मेरे को जो है बहुत सारी क्वांटिटी में बनाना था मोमोज़। इसीलिए मैंने जो है ये इजी सी फोल्डिंग की है। बस साइड से इसके एजेस को दबा देना है और दूसरे साइड के दोनों साइड के एजेस को हम लोग इस तरीके से दबा देंगे। और कोई भी मतलब चिपकाने के लिए कुछ अलग चीज़ की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल आटा है तो हम लोग ऐसे प्रेस करेंगे तो वो स्टिक हो जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारे डम्पलिंग्स यानी कि सारे मोमोज़ रेडी कर लूँगी। कई लोग जो है चिकन की स्टफिंग जो रहती है वो कुक करते हैं, उसके बाद में फिर उसको फील करके स्टीम करते हैं। बट एक्चुअल में जो चाइनीज़ लोग बनाते हैं तो वो लोग डायरेक्टली स्टीम करते हैं, फील करते हैं चिकन को, जिस तरीके से यहाँ पे मैं कर रही हूँ। तो कुक करने के बाद में उसका टेस्ट अलग होता है और आप इस तरीके से करेंगे तो इसका टेस्ट अलग होगा। बस यहाँ पे फीलिंग हम लोगों को फील करनी है। साइड के एजेस चारों कोने से इसके जोड़ लेना है, इजीली ये स्टिक हो जाएगा और ये बन के रेडी। और ये इजी भी है, आप चाहे तो किसी भी तरीके का शेप दे सकते हैं, जो भी आपको इजी कन्वीनियंट हो आप वैसा शेप दे दीजिए। ये मुझे इजी था तो मैंने इसीलिए फटाफट से यही शेप सारे मोमोज़ को दे दिया है। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कितने सारे मोमोज़ बनाए हैं माशाल्लाह, ढेर सारे बनाने थे मुझे। अब बारी आती है, ये एक प्लेट और एक्स्ट्रा है। अब मैंने यहाँ पे स्टीमर भी रखा है, तो मैंने दो बर्नर पे अलग-अलग स्टीमर रखा है। यहाँ पे एक देख सकते हैं मैंने थोड़ा पानी डाला है, तकरीबन पाव डेगची जितना पानी है इसमें। और हाई फ्लेम पे मैंने इसे बॉईल होने के लिए रख दिया है क्योंकि हमें स्टीम करना है मोमोज़ को। ये अच्छे से गर्म हो गया है। अब पहले हम लोग जो है ऑयल से ग्रीस कर लेंगे स्टेनर।
ऑयल से ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है, वरना जो आटा है वो चिपकता है तो मोमोज़ आपके शेप बिगड़ सकते हैं, टूट सकता है मोमोज़। तो बेटर होगा कि आप पहले ऑयल से इसे अच्छे से ग्रीस कर लें। इसके बाद हम लोग यहाँ पे एक एक मोमोज़ इसमें प्लेस करेंगे। और टेन टू ट्वेल्व मिनट्स के लिए मैं हाई फ्लेम पे कुक करूँगी। टू टू थ्री मिनट्स के लिए इसे फिफ्टी मतलब कि स्लो फ्लेम पे इसे कुक करना है। ऊपर से भी मैं ऑयलिंग ग्रीस कर रही हूँ सारे मोमोज़ पे। और इसे ढक के 10 से 15 मिनट के लिए हम लोग हाई फ्लेम पे इसे कुक करेंगे। 10 से 15 मिनट में ये कम्प्लीटली कुक हो जाता है, यानी कि जो अंदर का चिकन है वो भी अच्छा जूसी रहेगा और कुक हो जाएगा। यहाँ पे ये दूसरा स्टीमर भी चढ़ा दी हूँ मैंने, जो कि ये भी गर्म हो चुका है तो मैं इसे ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ स्टेनर को। और इस पर भी हम लोग जो है मोमोज़ प्लेस कर देंगे। ज़्यादा चिपका चिपका के नहीं रखना है, थोड़ा सा थोड़ा सा गैप रखेंगे और इसे भी ढक देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। ऊपर भी ऑयल ग्रीस करना है इसके, जब तक ये कुक हो रहा है। अभी और भी मोमोज़ हमें स्टीम करने के बाकी है, इसे भी ढक देना है। और जो पहले हमने मोमोज़ कुक करने के लिए रखे थे स्टीम होने के लिए, ये परफेक्टली स्टीम हो चुके हैं। और अब हम लोग इसे निकाल देते हैं एक प्लेट में। आप किसी भी टोंग की हेल्प से इसे निकालें, इजीली निकल जाता है। चम्मच या छुरी का इस्तेमाल ना करें, ये इजीली निकल जाता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नीचे चिपका भी नहीं है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। स्टेनर में थोड़ा सा ऑयल फिर से हम लोग ग्रीस करेंगे और इसका सेकेंड बैच डालेंगे। इसी तरीके से मैंने सारे मोमोज़ स्टीम कर लिए थे। बट इंडियंस लोग जो है फ्राइड मोमोज़ भी जो है वो फ्राई China से इंडिया में आए तक के मोमोज़ जो है फ्राइड होने लगे, तो ज़्यादा टेस्ट आता है फ्राइड मोमोज़ का। इसीलिए सबसे पहले मैंने पूरे स्टीम कर ली थी मोमोज़। जितने भी मोमोज़ हैं यहाँ पे मैंने बनाई हूँ, सारी डम्पलिंग्स को स्टीम करना है। और स्टीम करने के बाद में अब मैं इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद में फिर इसे हम लोग फ्राई भी करेंगे। यहाँ पे मैंने इसका सेकंड बैच भी डाल दिया है सेकंड स्टेनर में। और जैसे ही ये पूरे कंप्लीट हो जाएंगे इसको ऑयलिंग करना है।
ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रिफाइंड फ्लावर है तो स्टिकी होता है थोड़ा सा। अगर हम लोगों ने ऑयलिंग नहीं किया तो ये चिपकने लगेगा और टूट जाएगा, मोमोज़ का शेप भी बिगड़ जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें। यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, पूरे मोमोज़ मैंने स्टीम कर लिए हैं, बहुत छोटे छोटे से है ये। इसके बाद मैंने आधे स्टीम रखी थी और आधे पूरे मोमोज़ को मैंने पूरा फ्राई कर दिया था, डीप फ्राई करी थी और ये बहुत टेस्टी था। इसकी कंप्लीट रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर किया है। फ्राइड मोमोज़ जो है ज़्यादा टेस्टी था कंपैरेटिवली स्टीम के, तो आपको जैसे भी जो पसंद हो या स्टीम पसंद है तो आप स्टीम भी रख सकते हैं और अगर फ्राई करेंगे तो और ज़्यादा टेस्टी हो जाता है, बट डीप फ्राइड जो है अनहेल्दी भी होता है, तो आप इस बात का भी ध्यान रखें। तो आप लोगों को अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक कीजिए मेरी वीडियो को, कमेंट ज़रूर कीजिए, बताना मुझे आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी और बहुत अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तब तक लिए bye, take care, enjoy the recipe.